नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई एंड फ्रेश वीडियो में। दोस्तों ये वीडियो यूनिवर्सिटी व कॉलेज के उन छात्रों के लिए है, या फिर आप कह सकते हैं B A B S C B com के उन छात्रों के लिए है जिनकी परीक्षा सेशन 2021 और 22 की, यानी कि 22 में 2022 में परीक्षा होने वाली है, उन छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है। क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, क्योंकि आप बहुत सारे कमेंट किए हैं कि सर BA 3rd year से रिलेटेड भी कुछ क्वेश्चन बताइए। तो हालांकि आप सभी को मालूम है कि चैनल के माध्यम से सभी यूनिवर्सिटी को सभी कोर्सेज के मॉडल क्वेश्चन प्रोवाइड किए जाते हैं, बस आप लोगों को थोड़ा वेट करना होगा। लेकिन आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hindi BA 3rd year model paper के बारे में, यानी कि आज की वीडियो जो होने वाली है वो BA 3rd year के जो छात्र हैं जिनकी परीक्षा 2022 में BA 3rd year में होन, हो, जो हैं छात्र, उनकी परीक्षा जो हिंदी सब्जेक्ट की वो होने वाली है, उससे संबंधित बहुत ही टॉप लेवल के क्वेश्चन आज की इस वीडियो में मैंने इंक्लूड किए हैं, जो कि आने वाले एग्जाम के लिए, आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ध्यान समझेंगे तो आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी दोस्तों। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि अन्य छा-, जो अन्य छात्र हैं, अन्य कोर्स के छात्र हैं, उनके लिए भी हम जल्द ही मॉडल क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड करेंगे, उस पर तैयारी चल रही पूरी। तो आप लोग थोड़ा वेट करिए, वीडियो को पूरा देखिएगा, जिससे आप लोगों को पूरी समझ में आ जाए, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं। आज की इस वीडियो में आप सभी को मैंने बता दिया कि आज की जो वीडियो होने वाली है वो BA 3rd year Hindi model question की होने वाली है। तो एक एक क्वेश्चन समझेंगे, क्योंकि आप सभी को मालूम कि जो BA 3rd year का एग्जाम होता है उसमें रिटर्न यानी कि जो क्वेश्चन आते हैं उसका जो आंसर देना होता है वो रिटर्न में देना होता है, यानी कि आप लोगों को लिखना होगा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन है वो अति लघुत्तरीय क्वेश्चन है, तो ध्यान समझेंगे। पहला क्वेश्चन है कि अवधी भाषा की प्रमुख प्रवृत्तियाँ बताइए। ये बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार रिपीटेड भी है। ये मैं आपको बता दूं कि ये अवधी भाषा की प्रमुख प्रवृत्तियाँ क्या हैं, ये आप लोगों को इंटरनेट पे या फिर अगर आप लोग ज़्यादा रिसर्च करेंगे तो आप लोगों को इंटरनेट पे तो गूगल पे मिल ही जाएगा कि अवधी भाषा की, ठीक है, अवधी भाषा की प्रमुख प्रवृत्तियाँ क्या हैं, या फिर आपने क्वेश्चन बैंक या फिर आपने बुक खरीदी है तो आपको उसमें मिल जाएंगे। फिलहाल इन सभी की जो आंसर है वो मैं आप लोगों को नहीं बताऊंगा, ठीक है, क्योंकि आंसर बताऊंगा तो ये सब रिटर्न वाले हैं, बहुत ही टाइम हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग को टॉप लेवल के क्वेश्चन में बता दूंगा, उसका आंसर आप लोग खुद सर्च कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आधुनिक अवधी कविता की सांस्कृतिक चेतना पर प्रकाश डालिए। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पर रिसर्च कर लीजिएगा, अच्छे से पढ़ लीजिएगा इसके बारे में, बस ज़्यादा नहीं पढ़ना है क्योंकि ये अति लघुत्तरीय ही क्वेश्चन है। तो इस पे आप लोगों को मुश्किल से 100 वर्ड के अंदर ही, यानी कि 50 से 100 वर्ड के बीच में ही आप लोगों को लिख देना है, 50 भी लिख देंगे तो चल जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप नोट डाउन करके रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अवधि के प्रमुख प्रेम, ठीक है, प्रेमाख्यानक, ठीक है, प्रेमाख्यानक काव्य धारा के कवियों के नाम लिखिए। तो अवधि के प्रमुख प्रेमाख्यानक के जो काव्य, ठीक है, प्रेमाख्यानक के काव्य धारा के जो कवि हैं उनका नाम लिखना है। तो आप लोगों को हेडिंग यानी कि डाल देना है कि ये कवि निम्नलिखित हैं और पॉइंट वाइज लिख देना है, बस और कुछ नहीं करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समकालीन अवधि कविता के प्रमुख कवियों का नामोल्लेख कीजिए। तो समकालीन अवधि कविता के जो प्रमुख कवि हैं उनका नाम लिखना है आप लोगों को, ठीक है। तो ये क्वेश्चन लिखेंगे, उसके बाद उत्तर डालेंगे, उत्तर डालने के बाद उसका आंसर लिख देंगे कि समकालीन अवधि के कविता के प्रमुख जो कवि हैं वो निम्नलिखित हैं। तो पॉइंट वाइज करके या फिर कॉमा कॉमा करके आप लोग लिख दीजिएगा इसका ही आंसर। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मजाक में मत लीजिएगा, बहुत ही सीरियसली और टॉप लेवल के क्वेश्चन है, क्योंकि मैं जो कह रहा हूँ वो आप लोग लाइटली लीजिएगा, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन करिए के रखिएगा, आंसर इसका रिसर्च करिए और अपनी बुक में, आप बुक में कह रहे हैं अपने नोटबुक में इसको, इसका आंसर आप लोग रिसर्च करके लिख लीजिएगा, ठीक है। या फिर आप कह सकते हैं पिछले कई सालों में कई बार पूछे भी गए हैं, तो इस बार भी रिपीट हो सकते हैं क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपके पाठ्यक्रम में निर्धारित यूसुफ जुलेखा के अंश का सार लिखिए। तो आप लोगों को क्या इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि जो आपका पाठ्यक्रम यानी कि बीए तृतीय वर्ष के जो छात्र हैं, थर्ड ईयर के जो छात्र हैं, उनके पाठ्यक्रम में हिंदी में, ठीक है, जो तृतीय वर्ष में यूसुफ जुलेखा के अंश है, ठीक है, उसका आप लोगों को थोड़ा उसके बारे में डिटेल लिखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि यूसुफ की चरित्रिक विशेषताएं बताइए। तो यूसुफ जी जो हैं उनके चरित्रिक विशेषताएं, उन्होंने विशेष क्या किया है, उनके पास विशेष क्या था, इसके बारे में कुछ पॉइंट में आप लोगों को लिखना है, ठीक है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जुलेखा की चरित्रिक विशेषताएं बताइए। यहाँ पर भी क्वेश्चन था, आप लोग ने पढ़ा कि यूसुफ की चरित्रिक विशेषताएं बताइए, यहाँ पर आ रहा है कि जुलेखा की चरित्रिक विशेषताएं बताइए। तो अगर आप इन दोनों में से क्वेश्चन अगर अच्छे समझ के जाते हैं, अच्छे से इनकी विशेषताएं आप लोग ध्यान में रखते हैं रखते हैं, तो आप लोगों को इन दोनों क्वेश्चनों में से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा, तो ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। लिखा है कि शेख निसार का वास्तविक क्या नाम था। तो शेख निखार निसार हैं, उनका वास्तविक यानी उनका रियल नेम क्या था, ये आप लोग को मिल जाएगा, आप लोग रिसर्च करेंगे तो आपके बुक में, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप नोट डाउन कर लीजिए अपने नोटबुक में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यूसुफ जुलेखा खंड काव्य में कितने प्रमुख पात्र हैं, उल्लेख कीजिए। तो यूसुफ जुलेखा खंड काव्य है, उसमें कितने प्रमुख पात्र हैं उनका आप लोगों को उल्लेख करना है, यानी कि उसके बारे में थोड़ा डिटेल में लिख देना है बस। उल्लेख का मतलब ये हो गया, जैसे कि उल्लेख हुआ, वर्णन हुआ, विवेचना हुआ, विवरण हुआ, तो इन सब जो लास्ट में कुछ वर्ड आ जाते हैं तो इन पर कंफ्यूज मत होइए आप लोग, उसके बारे में आप लोगों को थोड़ा डिटेल में लिख देना है, बस वही मतलब होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यानी कि टेन नंबर क्वेश्चन कौन सा देखते हैं। लिखा कि पडीस का जन्म कब और कहाँ हुआ था। तो आप लोगों को पडीस का जन्म के बारे में मिलता है, कब हुआ था, किस सन में हुआ था और कहाँ हुआ था, ये आप लोगों को लगभग लगभग तीस से चालीस वर्ड में आप लोग उसी के अंतराल में लिख दीजिएगा इसका आंसर, ठीक है। अच्छे नंबर आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पडीस की मृत्यु कब और किस कारण से हुई थी। तो पडीस की मृत्यु कब हुई थी और किस वजह से हुई थी, उसका कारण क्या था जिससे उनकी मृत्यु हो गई थी या उनका देहांत हो गया था, तो आप लोग इसके बारे में भी कुछ वर्ड में लिख दीजिएगा तो आप लोगों को फुल मार्क्स मिल जाएंगे, क्योंकि इसमें ज़्यादा डिटेल में नहीं है, क्योंकि इस क्वेश्चन का मतलब यही है कि इनका मृत्यु कब हुई थी और किस कारण से हुई थी, तो सिंपल सा इसका आंसर भी मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग इसका भी आंसर ढूंढ लीजिएगा और क्वेश्चन को नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पडीस की काव्य भाषा कैसी है, स्पष्ट कीजिए। तो का पडीस जी पडीस की जो काव्य भाषा यानी कि उनकी जो भाषा थी वो कैसी थी, उसके बारे में डिटेल में थोड़ा लिखना है आप लोगों को, स्पष्ट करना है, ठीक है। स्पष्ट यानी उनके बारे में स्पष्ट करनी, उनकी भाषा को थोड़ा डिटेल में पॉइंट वाइज करके लिख दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पडीस की सांस्कृतिक चेतना पर प्रकाश डालिए। उनकी सांस्कृतिक, उनकी यानी कि नेचर उनका कैसा था, ठीक है, उसके बारे में थोड़ा डिटेल में लिखना है। प्रकाश डालने का मतलब ये नहीं कि आप लोग प्रकाश डाल दीजिए, बहुत सारे छात्र तो वैसे ही समझ जाते हैं, लेकिन प्रकाश डालने का मतलब है कि सांस्कृतिक जो चेतना है उस पर आप लोगों को थोड़ा उससे रिलेटेड उसके संबंध में डिटेल में थोड़ा लिख देना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अवधि के विकास में पडीस ने क्या योगदान दिया। जो अवधि है, ठीक है, अवधि भाषा है या फिर आप लोग को मालूम ही है कि उसके बारे में पडीस जी की क्या, ठीक है, इन्होंने क्या उसके बारे में कहा है, क्या योगदान दिया है, उनसे इनका क्या संबंध है, इसके बारे में थोड़ा आप लोगों को योगदान उनका क्या है, कंट्रीब्यूशन, ठीक है, उसके बारे में आप लोगों को लिख देना है, ठीक है, योगदान। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनई नामक कविता के आधार पर पडिश के मानवतावादी दृष्टिकोण पर प्रकाश डालिए। मनई नामक कविता के आधार पर पडिश के मानवतावादी दृष्टिकोण पर प्रकाश डालना है। तो ध्यान से आप लोग क्वेश्चन समझ लीजिएगा, फिर आंसर दीजिएगा। ये एक कविता है, ठीक है, उसी के आधार पे पडिश की मानवतावादी के दृष्टिकोण पर, यानी कि उन्होंने किस दृष्टि से उसे देखा, किस नज़रिए से उसको समझा है, उसके बारे में आप लोगों को थोड़ा संक्षिप्त में लिख देना है, ठीक है। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आप लोग समझे होंगे तो पूरे मैंने जो क्वेश्चन बताए हैं ये आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल हैं, आपके आने एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कुछ ना कुछ क्वेश्चन आपको ज़रूर एग्जाम में देखने को मिलेंगे, क्योंकि मैं वही सारे क्वेश्चन आप तक प्रोवाइड करने की कोशिश करता हूँ जो कई बार रिपीटेड होते हैं और इम्पॉर्टेंट भी होते हैं, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। फिलहाल मैंने इस वीडियो में पूरे 15 क्वेश्चन इंक्लूड किए थे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आने वाले दिनों में और भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को प्रोवाइड करूंगा जो कि टॉप लेवल के होंगे, ठीक है। मैं रिसर्च करता हूं, उसके बाद क्वेश्चन आप तक प्रोवाइड करता हूं। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। और मैं आपको ये भी बता दूं कि नई शिक्षा नीति आप सभी को मालूम है कि लागू कर दी गई थी, ठीक है। तो नई शिक्षा नीति के अकॉर्डिंग पिछली बार तो आप लोगों को मालूम है कि कोविड आ गया, कोविड की वजह से कुछ ही एग्जाम्स हुए हैं, तो उसमें जो नई शिक्षा नीति थी उसमें कुछ ही बदलाव आए थे। लेकिन इस बार जो है वो सभी की परीक्षाएं लगभग होने की पूरी उम्मीद है, सेमेस्टर वाले, वार्षिक वाले। तो इस बार पूरी तरह से सिलेबस चेंज है, क्वेश्चंस भी चेंज रहेंगे, सारी चीज़ें आपको चेंजेस मिलेंगी, ठीक है। तो उसमें बहुत सारी बदलाव हुई हैं, तो आप लोग इस बार अपडेट रहिएगा। फिलहाल इस बार जो क्वेश्चन आएंगे वो कुछ छा-, कुछ छात्र हैं जो फर्स्ट ईयर वाले हैं, कई यूनिवर्सिटी के बहुत सारी यूनिवर्सिटी हैं, सभी के नियम कानून अलग-अलग हैं। तो कुछ यूनिवर्सिटीज़ों में जो फर्स्ट ईयर के जो छात्र हैं, बीए के चाहे बीएससी के चाहे बीकॉम के हैं, उनकी जो क्वेश्चन है यानी कि जो एग्ज़ाम में बैठेंगे तो उनका जो प्रश्न पत्र आएगा उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे, यानी ओएमआर शीट पे आप लोगों को फिल करना होगा। और जो सेकेंड ईयर जो थर्ड ईयर वाले छात्र हैं उनकी जो एग्ज़ाम है यानी उनका जो पेपर है उसमें रिटर्न होगा, यानी उनको कॉपी मिलेगी उसमें लिखना होगा। ये कुछ यूनिवर्सिटी के रूल्स हैं, हालांकि सभी यूनिवर्सिटी के नियम कानून अलग-अलग हैं लगभग, तो सभी के अलग-अलग हैं। तो आप लोग कहीं पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ सकते हैं, कहीं पर रिटर्न भी हो सकता है, ठीक है। तो ये आप अपने यूनिवर्सिटी से कांटेक्ट में रहिए, जिसके माध्यम चार में एडमिशन कराया उससे संपर्क में रहिए कि सर हमारी यूनिवर्सिटी में किस बार कैसे पेपर कराए जाएंगे हमारी क्लास के, तो उनसे अगर कांटेक्ट में रहेंगे तो आप लोगों को ज़्यादा अधिक जानकारी मिलेगी। क्योंकि मैं देखो आप सभी को मालूम है कि इंडिया में बहुत सारी यूनिवर्सिटी हैं, तो बहुत सारी यूनिवर्सिटी की नॉलेज कोई भी नहीं रख सकता है, ठीक है। ये मैं गारंटी के साथ कहूँ, भले ही कोई बोल दे कि मैं सभी यूनिवर्सिटी की नॉलेज रखता हूँ, सभी जानकारी मैं दे दूँगा, लेकिन वो टोटली फेक है।
हाँ, ये कह सकता हूँ कि कुछ ना कुछ अंदाज़ा लगा लेते हैं कि हाँ लगभग इस यूनिवर्सिटी में इस प्रकार की क्वेश्चन आने वाले हैं या फिर ऐसे हैं कुछ सूत्रों के मुताबिक, लेकिन एग्जैक्टली कोई नहीं कह सकता। इसलिए आप लोग अपने रेफरेंस से कॉन्टेक्ट रखिए अपने यूनिवर्सिटी कॉलेज से जिन्होंने जिसके माध्यम से एडमिशन कराया है, ठीक है। और फिलहाल मैं आपके लिए रेडी हूँ, जैसे भी हमें आप लोगों को ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव जितने भी प्रकार के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो सभी प्रकार के हम प्रोवाइड करेंगे सारे सब्जेक्टों के, ये ध्यान में आप लोग रखिएगा। बस आप लोगों को कमेंट में अपनी जो भी कि जिस भी सब्जेक्ट का मॉडल पेपर, एक मॉडल क्वेश्चन चाहिए वो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए। और Telegram चैनल का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर भी बहुत सारे अपडेट मिलेंगे। आने वाले दिनों में मैं पूरी सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ तो उस पर भी क्वेश्चन डाल दूंगा, तो आप लोग आसानी से बाद में भी पढ़ सकेंगे, ठीक है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।